इस question में दिया गया है कोई धनरासी आर परसेंट वर्सिक सदन ब्याज की दरपर तीन वर्स में सतन में 66 हो जाती है और उसी सदन ब्याज दरपर चार से एक वटा दो वर्सों में 10,849 हो जाती है तो आर कमान ग्याट कीगी सदन ब्याज क्या होता है हर साल बराबर मिलता है क्य है तो हर साल जो हमेशा समान रहता है में से तो डेड़ साल में ये बड़ी कैसे बड़ी साल में कुछ भी आज मिला होगा जोदा मैं से च्छा गया तो आठ आ गया और सब्सक्राइब कितना रहा है एक साल में एक साल में कितना आएगा तीन से काट लेता हूं सब्सक्राइब कितना हो गया अब देखो साथ साथ सब्सक्राइब कि दर पर तीन वर्स में इतनी हो जाती तो तीन साल में कितना भी आज मिला होगा तीन साल में भी आज मिला होगा एक सो छहाट रुपे बहतीन से गुणा कर दो अब तीन साल में जो रासी है वह बढ़कर कितनी हो गई 676 हो गई उसमें ये क्या कह रहा है 266 रुपे दो भी आज़ी है 266 रुपे क्या है भी आज़े तो यहाँ से क्या हो जाएगा, रासी क्या थी हमारे पास 7 में से 1 गया 6 500 रुपे हमारे पास रासी थी अब देखो, फिर से एक चीज देखो, इसने एक पूछा कि आर कमान पूचा एक साल में ब्यांज कितने आ रहा है सातसो बैस कितने रुपए पर आ रहा है शेतर सो रूपए पर ठीक है इन्टू so ये निकालना है अफशेतर सो का साथ सो बाइस कितना प्रसेंट ये निकालने धेकव मैं क्या देखता हूं भें दस पर्शेंट कितना होगा। फॉंपंच पर्शेंटिस पर तो सात प्रेंट इस घटा दूसा और चुक्ति साथ सुब हाग देगे तो नई पॉइंट पर्शेंट गटा दू कि तो तो